हेलो एम्रीवन मैं हूँ सुमन और आप सभी का स्वागत है कुकिंग पैसन विद सुमन चैनल पर और आज मैं बनाने जा रहे हूँ बिना भी गोई दाल इंस्टेंट बनाए साउथ यंड इंडिन स्टाइल मेदुबड़ी और इसे बनाने में ज्यादर समय नहीं 5-10 मिनिट क समय लगता है और किसी दर कोई जहनजट कोई परिशानी नहीं है तो आएए इस रेसिपी को देखते हैं कैसे बनाते हैं इंस्टेंट मेदुबड़ा इसके लिए चाहिए हमें एक कप सूजी यह 200 ग्राम लगबग का है आप मेजरमेंट किसी भी एक कप को डिसाइड कर अब इसी कप से मैं आधा कप दही डाल रही हूँ इस पर अब इस पर डाल दे कुछ खड़ी मसाले जैसे ये है हरी मिर्शी ये दो कटी हुई हरी मिर्शी है अब इस पर डालते हैं एक छोटा साइज का प्याज बारिक कटावा प्याज ताकि इस पर कंचीनेस आ सके ये टूटली ऑप्सनल है आप चाहे तो डाले न चाहे तो न डाले अब इस पर डाले एक छोटा टुकडा अद्रक ये लगबग एक ही नच इतना बड़ा है अब इस पर डालते हैं थोड़ी सी साबूत जीरा और ये है काली मिर्श इसे मैंने दर-दरा साक्रश कर लिया है इसे भी डालती हूँ ये लगबग आठ से दस काली मिर्श हैं अब यह है करी पत्ता यह करी पत्ता साउथ इंडियन फूड में करी पत्ता का बहुत बड़ा रोल है तो मैं 8-10 करी पत्ता स्लाइस करके काट ली हूं पतली पतली इसे में डाल दी हूं अब इस पर डालते हैं स्वाद के एकोर्डिंग नमक अब मैं इन सभी इंग्रिडियंट को अच्छी तरह से मिक्स करती हूं और इस पर थोड़ी थोड़ी पानी डाल करके दो बना है दो हमारा सॉप्ट होना चाहिए कड़ा नहीं होना चाहिए क्योंकि सूजी जो है वो पानी रिक्वाइर करती है हम इसी तरह की डो तयार करनी है पेस्ट टाइप की यह एक पेस्ट है देखे इस तरह से ठिक है अभी इसे में पांच मिनिट के लिए ज्यादा समय नहीं पांच मिनिट के लिए इसे ढख करके रखती हूं साइड पर ता अब त्रख दी हूँ अब कड़ाई गर्म हो गई है अब इसपर डालते हैं और फ्राइ करने के लिए और चाहिए हमारी तेल गर्म हो रही है अब इसपर डालते हैं वन फोर्ट टेबल जोड़ा डालती हूँ मिक्स करती हूँ इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है एकदम फ्लपी टाइप में यह देखिए हमारी डो फ्लपी हो गई है मैंने इस अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हमारे तेल भी गर्म हो गई है अब इक कटोरी में पानी रखनी है पानी को हाथ पे डिप कीजिए दुरों हाथ पे लगा लीजिए और यह बैटर को इस तरह से निकाल करके हाथ हेली के सेंटर में रखिए और इसे फैलाए आप जितने बड़े साइस का बड़ा बनाना चाहते हैं उतना ले लीजिए इस तरह से फैला लीजिए और उंगली के हल्प से इस तरह से छेद बना लेजिए अब आप इसे कणाई पर गरम कणाई पर डाले इस तरह से कणाई पर डाले जिए यह देखिए अब इसी तरह से दूसरा भी बनाते हैं और इसे कणाई पर डालते हैं फिर इसी तरह से हाथ में बैटर ले करके उंगली के मतब से छेद करके अब इसे कणाई में हलके से डाले तो बेशरी करके और एक बार में जादा जादा बड़े मत डालें चार से पांच इतना सही है इससे जादा नहीं डालें यह देखिए हमारी बड़े तयार होगे फ्राइब करके अगर आपकी बैटर हलका सा लूज हो जाए तो आप थोड़ी सी सूजी और डाल करके उसे ठिक कर लें यह देखिए कितने खुबसूरत बड़े हमारी गोर्डेन गोर्डेन कलर में बनकर तयार हो गई है यह देखिए इस तरह से मैंने सारे बड़े तयार कर लिए आईए इसससारब करते हैं यह देखिए यह हमारे में उड़ड़े बनकर तियार हो गए है आप शामपर के साथ में आपके शाथ सेयर की थी और उसका लिंक मैं डिस्कृसन बॉक्स में दे दी हूँ तो आप उस पर जाकर के चेक कर सकते हैं अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें और अगर इस रेसपी को बनाने में आपको किसी तरह की परिशानी आ रही है तो आप कॉमेंट बॉक्स में जा करके हमें कॉमेंट करें तो यह देखिए हमारी यह मेदुबड़ा कितने खास्ते बनी है मैं इसे क्रश कर रहे हूं इसे एक तोड़ के दिखा रहे हूं यह देखिए बाहर से क्रिश्पी और अंदर से इकदम सौप्ट स्पॉंजी यह देखिए और कितनी जालिदार बहुत अच्छे से बन कर हमारी मेदुबड़ा बन के तियार हुई है तो आप इसे अपने घर जरूर ट्राइ करें और इस बारिश के मौसम में मेदुबड़ा खा करके एंज्वाइ कीजिए और थैंक यू फोर वाचिंग इस वीडियो जैश्प